हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे इसी उम्मीद के साथ आज की हमारी अगली क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करते हैं। मित्रों, हमारी यहाँ विसर्ग संधि चल रही है। संस्कृत की क्लास लगातार आपको मिल रही होंगी। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया करो, ठीक है। कमेंट करके आप बताया करो जिससे कि हमें लगे कि हाँ वास्तव में हम जो मेहनत कर रहे हैं वो आप तक पहुंच रही है। आज दोस्तों हमारी विसर्ग संधि की लास्ट क्लास रहेगी और संधि का नाम रहेगा विसर्ग लोप दीर्घ संधि। तो आप नोट करें, संधि का नाम लिखेंगे विसर्ग लोप दीर्घ संधि। विसर्ग लोप दीर्घ संधि, ये हमारी संधि रहेगी बच्चों, ठीक है। विसर्ग लोप दीर्घ संधि। अब देखो इसमें थोड़ा सा नाम से आपको थोड़ा आइडिया लग रहा होगा कि इसमें क्या हो सकता है, बताइए। इसके अंदर दोस्तों विसर्ग का लोप तो होगा ही, विसर्ग के लोप के साथ साथ में दीर्घ भी होगा। अब दीर्घ किसका होगा, कैसे होगा, कब होगा, ठीक है, ये सारे सवालों के जवाब आपको इस क्लास में मिलने वाले हैं। कुल मिलाकर के आप पूरी संधि सीख जाओगे यदि आप ये क्लास देख लेते हैं तो, ठीक है बच्चों। चलिए क्लास आगे बढ़ाते हैं। तो इसमें दोस्तों मैं सिर्फ और सिर्फ दो सूत्र आपको बताऊंगा, सिर्फ दो सूत्र बताऊंगा। दो सूत्रों में हमारा सारा कुछ मामला क्लियर हो जाएगा। मैंने आपको पहले वाली क्लास में भी समझाया था कि बच्चों कभी भी विसर्ग का डायरेक्ट लोप नहीं होता। कैसे होता है फिर? तो मैं आपको एक बार यहां प्रोसेस समझाता हूं कि हम यहां पर क्या करेंगे। अब देखो दोस्तों, यहां पर इस संधि में होगा क्या, इसकी एक प्रोसेस समझाता हूं मैं आपको, ठीक है। उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे इसमें। ये जो मैं बता रहा हूं आपको ये पूर्व प्रस्तावना है, यानी पूर्व की कुछ जानकारी है, ये हमें होनी चाहिए, तभी जाकर के हम संधि में प्रवेश कर पाएंगे और इस वाली संधि को आराम से समझ पाएंगे। देखो दोस्तों, पदांत में हमारे पास जब से मिलेगा, पदांत में, पदांत से जब पदांत से मिलता है तो इस पदांत से को हम रू कर लेते हैं। सूत्र मैंने बता दिया था, पहले ही पढ़ा चुका हूं, सस जो शो रू, ये तो मैं आपको बहुत पहले ही पढ़ा चुका हूं, ये आपको भी पता होगा। ये वाला जो सूत्र है वो पदांत में काम करता है, यानी पदांत में जो स मिलेगा और जो सजस शब्द का श है उसके स्थान पर क्या करेगा, रू करेगा। और रू के स्थान पर आपको पता है कि रे हो जाता है, मतलब रू में से रे बचता है सिर्फ। ऊ जो दिख रहा है इस ऊ की इत संज्ञा होती है और फिर लोप हो जाता है। सिर्फ और सिर्फ हमारा रू में से, रू में से क्या बचेगा बच्चों, रे बचेगा। क्या बचेगा, रे। अब यहां पर जो रे हमारे पास बचा हुआ है, अब आप बताइए ये रे जो था ये पहले क्या था? ये रे था बच्चों से।
क्या था ये? से। इसी रे के स्थान पर विसर्ग होता है। इसी रे के स्थान पर क्या होता है? विसर्ग होता है। अब आगे जब प्रोसेस हम बढ़ाएँगे तो ये जो रे है, ये आपका विसर्ग में बदल जाएगा। इसके लिए एक सूत्र आता है खरवसानयोर विसर्जनीय से। तो ये जो रे है, ये विसर्ग में तब्दील हो जाता है। अब यहाँ पर देखो, हमारा रे विसर्ग में बदल चुका है, ठीक है। अब ये तो हमारा रहेगा व्यवहार रूप में विसर्ग तो, लेकिन हमारा जो मूल रूप रहेगा वो रे के साथ रहेगा। किसके साथ रहेगा? रे के साथ। हम जो काम करेंगे इस संधि में वो रे के साथ करेंगे, ठीक है। यहां तक कि प्रोसेस आप समझ गए होंगे कि रे हमारा कैसे आया और रे का विसर्ग बन जाता है, ये भी आप समझ लेना। अब इसमें मैं आपको दो सूत्र समझाऊंगा, सिर्फ और सिर्फ दो सूत्र। तो पहला सूत्र आप यहीं पर लिख लो क्योंकि छोटा सा सूत्र है इसलिए। पहला सूत्र है बच्चों रोरी। रोरी, रोने मत लग जाना <laughs> छोटा सा सूत्र है, इसमें नाम तो रोरी है, रोरी, ठीक है। रोरी मतलब समझे, इसका अर्थ लिखो अब बच्चों। इसका अर्थ मैं यहां पर लिख रहा हूं, देखो इसका अर्थ मैं यहां लिख रहा हूं बच्चों, आराम से आप लिख लीजिए। इसका अर्थ है रे के बाद, रे के बाद रे होने पर पूर्व रे का लोप हो जाता है। ये हमारा एक सूत्र हो जाता है बच्चों। तो रोरी सूत्र कहता है कि भैया रे के बाद में यदि रे मिलता है तो पहले वाला जो रे है उसका लोप कर देना चाहिए। ये रोरी सूत्र कह रहा है, रो रो करके। <laughs> रे के बाद में यदि रे मिले तो पहले वाला जो रे है उसका लोप कर देना चाहिए। ये रोरी का मतलब है, इसको लिख लो, नोट कर लो, समझ लो। क्लियर सबके? आगे चलिए। अब हमारा दूसरा सूत्र है, उसको भी मैं यहां लिख रहा हूं, लिख देता हूं यहां, चलो यहां लिख देता हूं। दो सूत्र समझेंगे, उसके बाद में सारा कुछ समझ में आ जाएगा। सूत्र है हमारा ढलोपे, ढलोपे पूर्वस्य दीर्घोण, दीर्घोणे हैं। ये हमारा सूत्र है बच्चों। देखिए कितना आसान सा सूत्र है, ढलोपे पूर्वस्य दीर्घोणे हैं। मतलब समझे, इसका अर्थ समझो आप, बस अर्थ समझ जाओगे तो फिर पूरी कहानी समझ जाओगे आप। इसका अर्थ मैं यहां लिख रहा हूं बच्चों, आप सभी नोट करें। इसका अर्थ है ढ या रे, ठीक है, ढ या रे के लोप होने पर, ढ या रे के लोप होने पर उससे पूर्व, उससे पूर्व स्थित, उससे पूर्व स्थित अण, अण का मतलब अ ई उ, ये तीन वर्णों से लेना है। अण वर्णों को दीर्घ आदेश होता है। अब देखो यहां पर नाम आ चुका है दीर्घ वाला, जो हम आपको संधि बता रहे हैं ना, विसर्ग लोप दीर्घ संधि, तो यहां पर आ गया दीर्घ होता है। क्या कैसे होता है? ढ या र के बाद में नहीं, ढ या र के लोप होने पर, ढ या र का लोप होने पर, यहां का लिख लो, उससे पूर्व स्थित अण वर्णों को दीर्घ आदेश हो जाता है। जैसे मान लो ढ है, ठीक है, जब ढ का हम लोप करेंगे तो ढ से पहले जो अण है, ढ से पहले जो अण मिलेगा हमें, उस अण को दीर्घ कर देंगे। अण में सिर्फ तीन वर्णों की बात आ रही है, ए ई उ। यदि ए मिलेगा तो इसको आ बना देंगे ऐसे, और ई मिलेगा तो उसको ई बना देंगे, उ है तो उसको उ बना देंगे, ऐसे दीर्घ आदेश हो जाता है। यही संधि है हमारी विसर्ग लोप दीर्घ संधि। सिर्फ और सिर्फ ये दो ही हमें सूत्र समझने हैं बस, इसके अलावा और कोई सूत्र समझने की जरूरत नहीं है। इसी में हमारी पूरी संधि क्लियर हो जाती है। अब तो सिर्फ और सिर्फ हमें उदाहरण समझने हैं बस, उदाहरण से सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अब यहां तक आपको समझ में आया कि नहीं आया, पहले तो ये बताइए आप सब लोग देख लीजिए। इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम है, कोई भी समझने में कुछ दिक्कत आ रही है, ठीक है, कोई भी सवाल आपको यदि पूछना है, यहां पर आपको लग रहा है कि यार ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो आप जरूर सवाल पूछें, क्योंकि आप सवाल पूछोगे तभी तो हम जवाब देंगे उसका, और आप नहीं पूछोगे तो हमारे हिसाब से तो लगेगा यार आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है, ठीक है। और हम भी यही चाहते हैं कि आपको प्रॉब्लम नहीं आए, प्रॉब्लम आए तो जरूर पूछें। चलिए इसको मैं मिटा देता हूं और हम आगे बढ़ते हैं उदाहरणों की तरफ। ये नियम ध्यान रखना, लेकिन एक नियम तो है कि रे के बाद में यदि रे मिले तो पहले वाले रे का लोप कर देना है। दूसरा नियम है ढ और रे का लोप होने पर इससे पहले स्थित जो अण है उसको दीर्घ कर देना है। मैं दोनों को लिख दूंगा, उसके बाद ही उदाहरण बताऊंगा। चलिए देखिए, अच्छे से समझ में आ जाएगा। उदाहरण जितने समझोगे आप उतनी ही संधि क्लियर हो जाएगी। वैसे बहुत ज़्यादा जटिल नहीं है ये, एकदम आराम से समझ में आ जाएगी। देखो पहला हमने बताया था आपको रोरी, रोरी, रोरी की कंडीशन बताई थी, रे के बाद में आपको रे मिलेगा तो इस वाले रे का लोप हो जाएगा, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा लोप। एक तो ये कंडीशन मैंने बताई थी। दूसरा सूत्र आपको हमने बताया था ढ लोपे, पूर्वस्य दीर्घोण है, ठीक है। तो यहां पर ढ या रे का लोप, ढ हो या रे हो, ठीक है, इसका लोप होने पर, ढ या रे का लोप होने पर इससे पूर्व में स्थित यहां जो अण होगा उसको दीर्घ आदेश हो जाएगा। ये हमने आपको बताया था, जब इनका लोप होगा तब, ठीक है। ये चीज मैंने आपको बता दी है। अब उदाहरण समझेंगे, इसके आधार पर, इसके आधार पर हम उदाहरण जानेंगे। देखिए उदाहरण नंबर एक, यहां पर मैं लिख रहा हूं व्यवहारिक रूप कोष्टक में बंद कर रहा हूं, और जो वास्तव में ओरिजिनल रूप है वो है आपका पुनर्, पुनर्धन रमते। ये फेमस उदाहरण है आपके। अब देखो ये वाली कंडीशन आ चुकी है। हमने पहला सूत्र बताया कि रे के बाद में यदि रे मिल जाता है तो यहां रे आगे भी रे, तो पहले वाले रे का लोप कर देना है। तो ये पहले वाला रे है ना, इसका क्या कर देना है, लोप कर देना है, ठीक है, लोप कर दीजिए। तो हमने लोप जैसे ही किया तो बना पुनः, और आगे क्या बन गया, रमते। बताइए बना कि नहीं बना, बताओ। अब यहां पर देखिए हमने दूसरा सूत्र बताया कि ढ या रे का लोप होने पर, बताओ इसमें ढ का लोप हुआ है कि रे का लोप हुआ है? यहां पर लोप हुआ है बच्चों रे का। तो हमने कहा कि ढ या रे का लोप होने पर ढ या रे से पहले यदि अण हो, तो यहां पर देखो हमने लोप कहां किया है, यहां किया है। देखो ये रे था हमारा, अब इस रे से पहले न जो है, इस न के अंदर अण छुपा हुआ है, यानी अण में क्या छुपा हुआ है, ए। देख लो आप, न जो है हमारा इस तरह से है। अब इस न के अंदर ए छुपा हुआ है कि नहीं, ये बताओ आप तो। यस, छुपा हुआ है। तो आप क्या करोगे, इस वाले सूत्र से इसको दीर्घ कर दोगे, बस काम हो गया। दीर्घ कर दोगे तो आप बना लोगे यहां पर पुनः, और रमते यूं की तो लिख देंगे, तो हमारा रूप बन जाएगा पुनः रमते, पुनः रमते, ऐसा रूप बनेगा। अब बताओ इसमें समझने में कोई दिक्कत आई क्या? ये एक समझ जाओगे तो आप सारे फटाफट समझ जाओगे। दोबारा समझा दूं मैं इसको भले आपको। देखो हमने आपसे कहा, मैं यहां बता रहा हूं, जैसे पुनर्धन रमते, अब देखो यहां रे है और रे से पहले न है, ऐसे मैं देखो ये न जो दिख रहा है बच्चों आपको, इस न में ए छुपा हुआ है कि नहीं, आप तो ये बताओ पहले तो। मैं बड़ा लिखता हूं इसको और थोड़ा समझाने के हिसाब से, पुनर्धन रमते, अब तो आराम से समझ में आ जाएगा बच्चों। देखिए यार, यहां पर रे का लोप करेंगे और न है, न में ए छुपा हुआ है, ए आपका अण में आता है। हमने कहा कि ढ या रे का लोप होने पर, ठीक है, उससे पहले स्थित जो अण है, अण का मतलब ए ई उ, उसको दीर्घ कर देना है। तो देखो रे का लोप हो गया हमारा, उससे पहले स्थित जो अण है वो न में छुपा हुआ ए, उसको दीर्घ कर देना है बस। तो हमने न के अंदर जो ए था मतलब अण था, उसको दीर्घ कर दिया, तो यहां पर पुनः की जगह पुनः बन गया, रम आगे है ही, ऐसे बनेगा ये। अगला उदाहरण सुनो, देखो एक एक उदाहरण देखते जाओगे तो क्लियर होता चला जाएगा। देखो हरि ही, अगला है आपका हरि ही, तो यहां लिखेंगे हम हरि, हरिर, ठीक है। अब वैसे वास्तव में तो क्या ये से था, यानी से का ही हमने बनाया ये, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि पदांत से था, से का रू बना, रू का रे बना, वो प्रोसेस तो मैंने सबसे पहले सिखा दिया आपको, ठीक है। अब यहां बताने की जरूरत नहीं है। तो हरिर धम, हरिर धन रम्य है, यहां हो गया हरिर धन रम्य है, ठीक है। अब यहां देखो रे है, आगे भी रे है, तो इस वाले रे का लोप हो जाएगा, इस वाले रे का क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। इससे पहले यहां पर आप अण देखो, अण, तो यहां पर ई है, छोटी ई, तो ये अण में आता है। अण हम हमने आपको बताया था, मैं लिख देता हूं अण, अण बराबर अ, ई और उ, ये तीन वर्णों को अण कहते हैं। अच्छे से सुन लेना और समझ लेना। तो यहां पर ई मिल रहा है, तो ई का दीर्घ हो जाएगा, तो यहां पर क्या बनेगा देखो, जब इसका लोप करेंगे हम तो ऐसे बनेगा हरि रम्य, और जब दीर्घ करेंगे तो बन जाएगा हरि रम्य है, ऐसे बन जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह आगे देखो आप शंभुहु, तो बनेगा शंभुर धन राजते, तो यहां बन जाएगा भैया शंभु राजते, और बनेगा यहां पर दीर्घ होकर के शंभु राजते, शंभु राजते। एक सबसे प्रसिद्ध उदाहरण है अंत है, क्या है, अंतर धन राष्ट्रीय। देखो अंतर्धन राष्ट्रीय, अब यहां पर रे आ गया, आगे भी रे है, तो यहां पर जो पहले वाला रे है इसका लोप कर देंगे, और इससे पहले जो ए दिख रहा है इस तय के अंदर उसको दीर्घ कर देंगे, तो आप क्या बना लेंगे, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, अंता राष्ट्रीय, ऐसे लिखते हैं अंतरराष्ट्रीय, ये एकदम शुद्ध है। अब वैसे आप देखोगे हिंदी के हिसाब से तो अंतरराष्ट्रीय बोलते हैं आप सब, अंतरराज्यीय, अंतरराष्ट्रीय कहते हैं ना, अंतरराष्ट्रीय सीमा कितनी है, अंतरराज्यीय सीमा बताओ। तो वास्तव में यदि हम व्याकरण के हिसाब से शुद्ध वर्ण देखें या शुद्ध शब्द देखें तो ये हमारा एकदम शुद्ध है।
ये वाला अंतरराष्ट्रीय, आपको नियम बताया, उस नियम से देख लीजिए, आप बना लीजिए, बिल्कुल एकदम सही है ये, ठीक है ना। और राष्ट्रीय जो दिख रहा है, आप छोटी ई की मात्रा देख करके सोच रहे होंगे ये तो गलत है, ऐसा नहीं है, ये एकदम शुद्ध है, ये संस्कृत में बिल्कुल सही है। हिंदी में आपको बड़ी ई की मात्रा दिख सकती है, राष्ट्रीय ऐसा भी आपको मिल सकता है, बट संस्कृत के हिसाब से एकदम शुद्ध है, ठीक है। और भी उदाहरण आपको हम बताते हैं, मैं कुछ उदाहरण ऊपर लिख देता हूं, यहां पर देखिए, कुछ उदाहरण मैं ऊपर लिख रहा हूं, यहां देखिए। अब देखो ये हमने चार उदाहरण बताए, और भी उदाहरण आपको बताता हूं। देखो पुनर्धन रचना, डायरेक्ट बता रहा हूं मैं अब, पुनर्धन रचना है, यहां पर रे के बाद में रे आ रहा है तो रे का लोप हो जाएगा, रे से पहले जो आपका अण है उसका दीर्घ हो जाएगा तो पुनः रचना बन जाएगा, पुनः और रचना ऐसे बन जाएगा। बना कि नहीं बना? ऐसे आग, आगे देखो आप, निर निर्धन रज है, अब यहां निर्धन रज तो रे के बाद में रे आ रहा है तो पहले वाले रे का लोप कर देंगे, और रे से पहले जो ई दिख रहा है ये ये अण में आता है, इसको दीर्घ कर देंगे तो बना लेंगे नी रज है, ऐसे बनता है नीरज। इसी तरह निर है, आगे रोग है, यहां क्या बनेगा, रे का लोप करेंगे और नी का दीर्घ करेंगे तो नी रोग है, ऐसे बनता है ये नी रोग है, ठीक है ना। इस तरह से बनाएंगे हम। ऐसे आप बहुत सारे उदाहरण और भी बना सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब एक उदाहरण मैं इसमें ढह वाला बताता हूं आपको, ढह वाला देखो, एक इसमें आता है आपका लिड, लिड धन ढ है। देखो वैसे ये ओरिजिनल में ली है, धातु है ली है, ठीक है, मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूं, इसमें लिड धन ढ है। अब यहां पर देखो ढ के बाद में ढ आ रहा है, तो यहां पर रोरी सूत्र तो लगेगा नहीं, क्योंकि रोरी सूत्र तो यह कहता है कि रे के बाद में रे आएगा तभी पहले वाले रे का लोप करेगा वो। तो यहां पर ढ के बाद में ढ आ रहा है, तो यहां पर ढ का लोप कौन करेगा बताओ। यहां पर एक सूत्र चलता है बच्चों, ढोढेर लोप है, ढोढेर लोप है, यानी ढ के बाद में यदि ढ आए तो पहले वाले ढ का लोप हो जाता है। उसी सूत्र से यहां पर हम लोप कर देंगे। आपको सूत्रों की आवश्यकता नहीं है, यहां सूत्र रटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो थोड़ा सा डीपली मामला है, मैंने बता दिया है, लेकिन इतना आएगा नहीं आपके एग्जाम में, फिर भी आप थोड़ा सा समझ सकते हैं। तो यहां पर ढ का लोप हो जाएगा, इस वाले ढ का। अब हमने कहा कि भाई ढ या रे का लोप होने पर उससे पहले जो अण होगा उसको दीर्घ कर देना है, तो यहां पर लिड में ई जो है उसको दीर्घ कर देंगे तो ली ढ है, ऐसा बना लेंगे। तो ये उदाहरण एक हमारा ढ का भी हो गया। इस तरह से हम इसमें बहुत सारे उदाहरण और भी बना सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से बच्चों हमारी ये संधि कंप्लीट हो जाती है। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको दो सूत्र समझने होते हैं बस, एक तो रोरी दूसरा ढलोपे पूर्वस्य दीर्घवर्ण, ठीक है। रोरी कहता है कि रे के बाद में यदि रे आए तो पहले वाला जो रे है उसका लोप कर देना है। और ढलोपे पूर्वस्य दीर्घवर्ण सूत्र कहता है कि ढ या रे का लोप होने पर उससे पहले स्थित अण जो है उसका दीर्घ हो जाता है। अण में तीन वर्ण आते हैं, ए ई उ, इसका दीर्घ हम कर देंगे, ठीक है। तो इसमें हमने बहुत सारे उदाहरण आपको बता दिए हैं, इनमें से जरूर आपके पेपर में आएगा, निश्चित रूप से आएगा। आप पेपर देने के बाद खुद ही मिला सकते हो, ठीक है दोस्तों। अब इसमें कोई कंफ्यूजन है, कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं। वैसे मैंने बहुत सरल करके इसको समझाया है, जितना सरल हो सकता है आपके दृष्टि से, आपके हिसाब से, आपके लेवल के हिसाब से बिल्कुल एकदम आसान करके बताने का प्रयास किया है। इस तरह से दोस्तों हमारी विसर्ग संधि कंप्लीट हो जाती है और इसी के साथ में हमारा संधि का पूरा प्रकरण कंप्लीट हो जाता है, कंप्लीट। अब संधि का कोई भी सवाल आपका गलत नहीं हो सकता है, ये हमारी गारंटी है। अब इसके बाद में हमारा अगला टॉपिक चलेगा। अब अगला टॉपिक देखिए, बड़े-बड़े जो टॉपिक है हमारा, एक तो समास का है, एक कारक का है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके फटाफट बता दीजिए कि आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है, कारक पढ़ना है कि समास पढ़ना है या फिर आपको प्रत्यय पढ़ना है। जो भी पढ़ना है फटाफट आप कमेंट करके बता दीजिए। ज़्यादा कमेंट जिसके भी आएंगे उसी का हम टॉपिक चालू कर देंगे, और आप कमेंट नहीं करोगे तो हम अपने हिसाब से तो जो भी टॉपिक हमें सही लगेगा वो हम चालू कर देंगे दोस्तों। तो आज की क्लास हमारी संपन्न हो जाती है, कैसी लगी जरूर बताना, कमेंट करके आप जरूर बताया करो। और चैनल को यदि सब्सक्राइब अब तक नहीं किया है तो यार कर लेना, क्योंकि बार-बार हम नहीं कहेंगे, इसमें नुकसान आपका होगा, ठीक है। आप यदि सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आप क्लासों से वंचित रह जाओगे, आपको लगातार क्लासेज नहीं मिल पाएंगी। Bstc से संबंधित बहुत सारी जानकारी और भी बाकी हैं, वो भी मैं आपको इसी चैनल पर बताऊंगा, जैसे कि पेपर को कैसे सॉल्व करना चाहिए, ओएमआर सीट में किस तरह से फिलिंग करनी चाहिए, ओएमआर सीट को कैसे भरना चाहिए बिना किसी मिस्टेक के, वो भी मैं आपको इसमें एक वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। कैसे आप बहुत अच्छे नंबर ला सकते हो इसके बारे में भी एक रणनीति में बताऊंगा आपको, पेपर को कैसे सॉल्व करें स्मार्ट तरीका से, ठीक है, वो भी मैं बताऊंगा आपको। इसके बाद में इसमें और जो विशेष छोटी-छोटी बातें हैं उसके बारे में भी मैं चर्चा आपसे करूंगा, ठीक है। एक आध दिन बाद में मैं आपसे मिलूंगा, ठीक है ना। तो ये हमारी क्लासेस लगातार चलती रहेंगी, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। कोई भी समस्या रहती है, कोई भी समस्या किसी भी तरह की हो सकती है, चाहे वो पढ़ाई से संबंधित हो, चाहे आपकी अदर कोई भी प्रॉब्लम है, लेकिन वो पढ़ाई से लिंक है तो आप उसको ज़रूर हमसे पूछ सकते हैं। हम पूरा प्रयास करेंगे कि आपकी समस्या का समाधान जरूर मिले। सबके लिए धन्यवाद, सबके लिए नमस्कार, सबके लिए शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक। और लास्ट में सबसे एक बात और कहना चाहेंगे कि खिलते रहो गुलाब की तरह, हर गम से रहो आज़ाद, दुखों का करना पड़े ना तुम्हें सामना, यही है हमारी शुभकामना, शुभकामना। सबके लिए धन्यवाद। जय हिंद, जयतु भारतम, जयतु संस्कृत।